हेलो दोस्तों, welcome back another video. दोस्तों आज हम top 10 sci-fi movie cover करने वाले हैं, जिसमें तुमको भविष्य की दुनिया से लेकर के दिमाग घुमा देने वाली कहानी और अडल्ट कंटेंट भी देखने को मिलने वाला है। दोस्तों बहुत सारी मूवीज देखने के बाद कुछ ऐसी चुनिंदा मूवीज मैं तुम्हारे लिए लेकर के आया हूँ, जो कि तुमको एक बार जरूर देखनी चाहिए। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं अपनी इस लिस्ट को। नंबर 10 पर आती है इनविजिबल बॉय। मूवी को 2014 में रिलीज किया गया है। मूवी action एडवेंचर कॉमेडी पर बेस है। मूवी की कहानी में हमको एक निखिल नाम के बचकाने टीनेजर लड़के को दिखाते हैं, जिसको स्कूल में उसके सीनियर बच्चे काफी ज्यादा तंग करते हैं, जिससे वो काफी ज्यादा दुखी रहता है। लेकिन एक दिन स्कूल की एक हैलोवीन पार्टी के लिए वो एक सुपर हीरो की कॉस्ट्यूम खरीदता है, जिसको पहनने के बाद वो गायब हो जाता है। अब वो अपने डिजायर पूरे करना शुरू कर देता है, जैसे कि लड़कियों के बाथरूम में जाकर उनको नहाते हुए देखना और लोगों को परेशान करना और अपने स्कूल में जाकर उधम काटना। अब उसके गायब होने का कारण वो कॉस्ट्यूम है या फिर कोई और चीज, वो तुम इस मूवी में जाकर देखो। दोस्तों इस मूवी के दो पार्ट रिलीज हो चुके हैं। मूवी की कहानी तुमको पसंद आएगी। इस मूवी में तुमको कॉमेडी के साथ साथ सस्पेंस भी देखने को मिलेगा। तुम एक बार जाकर इस मूवी को देख सकते हो। ये मूवी तुमको हिंदी में देखने को मिल जाएगी। इस मूवी को आईएमडीबी ने 6.2 की रेटिंग दी है। नंबर 9 पर आती है selfless. Movie sci-fi mystery action पर बेस है। मूवी को 2015 में रिलीज किया गया है। मूवी की कहानी में हमको एक गंजू बिजनेसमैन को दिखाते हैं, जो कि बहुत ज्यादा अमीर होता है, मगर वो कैंसर से मर रहा होता है और अपनी मौत को रोकने के लिए वो एक गुमनाम संस्था के एक डॉक्टर के साथ मिलके साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट से अपनी यादों को एक जवान आदमी के दिमाग में डलवा देता है, जिसके बाद वो गंजू बिजनेसमैन उस आदमी के शरीर में दोबारा जिंदा हो जाता है। अब वो खूब ज्यादा मौज मस्ती करता है, मगर धीरे धीरे उसको पता लगता है ये एक्सपेरिमेंट जिस तरीके से होना चाहिए था वो उस तरीके से नहीं हुआ और जिस आदमी के शरीर में उसकी यादें हैं उस आदमी का नाम डीमन है और उसकी यादें उसको नजर आना शुरू हो जाती हैं। अब आगे मूवी में क्या कुछ होता है वो तुम इस मूवी में जाकर देखो। दोस्तों मूवी तुमको काफी ज्यादा पसंद आएगी। इसमें तुमको एक्शन के साथ साथ मिस्ट्री भी देखने को मिलेगी। इस मूवी को आईएमडीबी ने 6.5 की रेटिंग दी है। ये मूवी और इस लिस्ट की सारी मूवी तुमको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर देखने को मिल जाएगी। तुम वहां पर मूवीज देखो, डाउनलोड भी कर सकते हो। नंबर 8 पर आती है जुपिटर असेंडिंग। मूवी को 2015 में रिलीज किया गया है। Movie sci-fi fantasy action पर बेस है। मूवी की कहानी में हमको जुपिटर जोन्स नाम की एक लड़की को दिखाते हैं, जिसकी जिंदगी काफी बेकार गुजर रही होती है। वो एक अमीर घर में एक नौकरानी होती है, मगर उसको एक दिन कुछ एलियंस किडनैप करके स्पेस में लेकर चले जाते हैं। वहाँ पर पहुंचकर उसको पता लगता है कि वो इस ब्रह्मांड में अकेली नहीं है, और भी दुनियाएँ और और भी स्पीशीज इस ब्रह्मांड में एग्जिस्ट करती हैं। उसको वहाँ पर कैनवोर नाम का एक स्पेस सोल्जर मिलता है, जो कि जुपिटर जोन्स को उन एलियन से बचाता है और उसको उस स्पेस सोल्जर से प्यार हो जाता है। अब आगे मूवी में क्या कुछ होता है वो सब आप इस मूवी में जाकर देखो। दोस्तों, इस मूवी में तुमको कमाल के विजुअल इफेक्ट देखने को मिलेंगे। ये मूवी तुमको स्टार वॉर्स जैसी मूवी की याद दिलाने वाली है। मूवी तुमको काफी ज्यादा पसंद आएगी। इस मूवी को तुम अपनी फैमिली के साथ देख सकते हो। इस मूवी को आईएमडीबी ने 5.3 की रेटिंग दी है। ये मूवी तुमको इंग्लिश में देखने को मिल जाएगी। नंबर सात पर आती है लिमिटलेस। मूवी को 2011 में रिलीज किया गया है। मूवी साईफाई थ्रिल पर बेस है। मूवी की कहानी में हमको एडी नाम के बंदे को दिखाते हैं, जो कि काफी ज्यादा आलसी और एक नंबर का नशेड़ी होता है। उसको दिए गए काम को वो कभी भी पूरा नहीं कर पाता, जिसकी वजह से उसकी नौकरी और उसकी गर्लफ्रेंड दोनों उसको छोड़कर चले जाते हैं, जिसके बाद वो काफी ज्यादा डिप्रेशन में आ जाता है। मगर एक दिन उसको उसका एक दोस्त मिलता है, जो कि उसको एक ड्रग वाली गोली देता है, जिसको लेने के बाद उसका दिमाग हंड्रेड परसेंट यानी काफी ज्यादा तेज चलने लगता है। वो कोई भी चीज और कोई भी लैंग्वेज मिनटों में सीख लेता है और एक ही दिन में वो स्टॉक मार्केट से करोड़ों रुपए कमा लेता है। मगर कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब उस गोली के बारे में उसके आसपास के लोगों को पता लगना शुरू हो जाता है और उसको हासिल करने के लिए वो लोग उसका मर्डर तक करने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब वो इन सारी मुसीबतों से अपने आप को कैसे बचाता है, वो इस मूवी में देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। दोस्तों, ये मूवी तुमको काफी ज्यादा पसंद आएगी। इसमें तुमको काफी अच्छा एक्शन और कॉमेडी देखने को मिलने वाली है। इस मूवी को आईएमडीबी ने 7.4 की रेटिंग दी है। ये मूवी भी तुमको इंग्लिश में देखने को मिल जाएगी। नंबर छह पर आती है रेडियस। मूवी को 2017 में रिलीज किया गया है। मूवी साईफाई ड्रामा थ्रिल पर बेस है। मूवी की कहानी में हमको लीमा नाम के एक आदमी को दिखाते हैं, जिसका एक्सीडेंट हो जाता है और जब उसकी आंख खुलती है तो उसके अंदर एक पावर आ जाती है। वो जिस भी आदमी के करीब जाता है या फिर कोई भी आदमी उसके करीब आता है तो वो अपने आप ही मर जाते हैं और इस एक्सीडेंट की वजह से लीमा की याददाश्त चली जाती है, जिस वजह से उसको पता नहीं होता कि वो कौन है और वो यहाँ पर कैसे पहुंचा। अब उसके अंदर वो पावर कैसे आती है और वो उन पावर से क्या कुछ कर सकता है। और इस मूवी के एंड में जो ट्विस्ट आता है वो इस मूवी के कॉन्सेप्ट को पूरी तरीके से बदल देता है। वो सब जानने के लिए तुम इस मूवी को देख सकते हो। दोस्तों, इस मूवी का जो कॉन्सेप्ट है वो तुमको काफी ज्यादा पसंद आएगा। इसमें तुमको एक लव स्टोरी भी देखने को मिलेगी जो कि तुमको काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगने वाली है। इस मूवी को आईएमडीबी पर 6.4 टू की रेटिंग मिली है। ये मूवी तुमको हिंदी में देखने को मिल जाएगी, तुम एक बार जाकर इस मूवी को चेकआउट कर सकते हो। नंबर पांच पर आती है अपग्रेड। मूवी को 2018 में रिलीज किया गया है। मूवी action sci-fi thrill पर बेस है। मूवी की कहानी में हमको ग्रे को दिखाते हैं जो कि एक ऐसी फ्यूचरिस्टिक दुनिया में रहता है जहां पर टेक्नोलॉजी काफी ज्यादा इवॉल्व हो चुकी है, मगर एक दिन उसका एक एक्सीडेंट होता है जिसमें उसकी बीवी की मौत हो जाती है और वो पैरालाइज हो जाता है, जिसकी वजह से वो अपनी आंखों के अलावा कुछ भी नहीं हिला पाता। अब एक दिन उसको एक साइंटिस्ट मिलता है, वो उसके ब्रेन में एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट वाली चिप इंस्टॉल करता है, जिसके बाद वो एक सुपर ह्यूमंस में बदल जाता है। अब वो उस चिप की मदद से वो अपने एक्सीडेंट की छानबीन करना शुरू कर देता है, जिसके बाद उसको पता लगता है कि उसका ये जो एक्सीडेंट है ये पूरी प्लानिंग के साथ उसको पैरालाइज करने के लिए किया गया था, जिसमें उसकी बीवी की मौत हो जाती है। अब वो अपने बीवी के मर्डरर को कैसे ढूंढता है वो सब आप इस मूवी में जाकर देखो। दोस्तों मूवी का जो कॉन्सेप्ट है वो तुमको काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा, जो कि तुमको पसंद आएगा। इसमें तुमको दबा के एक्शन देखने को मिलेगा। इस मूवी को आईएमडीबी पर 5.7 की रेटिंग मिली है। ये मूवी तुमको हिंदी में देखने को मिल जाएगी। नंबर चार पर आती है जंगी। मूवी को 2023 में रिलीज किया गया है। मूवी action एडवेंचर ड्रामा पर बेस है। मूवी की कहानी में हमको एक ऐसी फ्यूचरिस्टिक दुनिया को दिखाते हैं जहां पर ग्रह युद्ध होने की वजह से पृथ्वी पूरी तरीके से निर्जीव हो चुकी है और उस ग्रह युद्ध को खत्म करने के लिए वहां की सरकार एक ऐसे सैनिक के दिमाग की क्लोनिंग करना चाहती है जो कि उस ग्रह युद्ध को रोक सकता है। अब उस सैनिक के दिमाग की क्लोनिंग करने का काम सियोन नाम की एक साइंटिस्ट को दिया जाता है, जिसके बाद वो इस काम को पूरा कर पाती है कि नहीं वो आप इस मूवी में जाकर देखो। दोस्तों मूवी में तुमको काफी अच्छे विजुअल इफेक्ट देखने को मिलेंगे। इसमें तुमको काफी अच्छी टेक्नोलॉजी फ्यूचरिस्टिक दुनिया दिखाई गई है जो कि तुमको काफी ज्यादा पसंद आएगी। इस मूवी को आईएमडीबी ने 5.4 की रेटिंग दी है। ये मूवी तुमको हिंदी में देखने को मिल जाएगी। तुम इस मूवी को अपनी फैमिली के साथ देख सकते हो। नंबर तीन पर आती है 65 मिलियन ईयर्स अगो। मूवी को 2023 में रिलीज किया गया है। मूवी एक्शन ड्रामा एडवेंचर पर बेस है। मूवी की कहानी में हमको 65 मिलियन ईयर्स पहले की स्टोरी दिखाते हैं, जहां पर पृथ्वी पर एक पैसेंजर स्पेसशिप क्रैश होती है और उस स्पेसशिप में सिर्फ दो ही लोग बचते हैं, जिसमें से एक उस शिप का ड्राइवर होता है एडम और दूसरा एक 9 साल की बच्ची। वो लोग पृथ्वी पर 65 मिलियन ईयर्स पहले आए हैं, तो जाहिर सी बात है पृथ्वी पर उनको डायनासोर देखने को मिलेंगे। अब वो उन डायनासोर से अपने आप को कैसे बचाते हैं और वो उस समय पृथ्वी पर कैसे सरवाइव करते हैं, वही सब इस मूवी में दिखाया गया है।
दोस्तों, इस मूवी की कहानी थोड़ी एवरेज है, मगर मूवी में तुमको काफ़ी अच्छा एक्शन और फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी वेपन देखने को मिलेंगे, जो कि तुमको पसंद आएँगे। तुम इस मूवी को एक बार जाकर चेकआउट कर सकते हो। इस मूवी को तुम अपनी फैमिली के साथ देख सकते हो। इस मूवी को आईएमडीबी ने 5.4 की रेटिंग दी है। ये मूवी तुमको हिंदी में देखने को मिल जाएगी। नंबर दो पर आती है क्लाउड एटलेस। मूवी को 2012 में रिलीज़ किया गया है। Movie sci-fi mystery drama पर बेस है। दोस्तों, इस मूवी का जो कॉन्सेप्ट है वो तुमको काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगेगा, जो कि इस मूवी को काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाता है। मूवी का जो कॉन्सेप्ट है उसमें हमको दिखाया गया है कि अगर हम अपने जीवन में कोई भी काम करते हैं तो दुनिया पर उसका असर अतीत में, भविष्य में और वर्तमान में कैसा होगा, वही सब इस मूवी में बिल्कुल डीपली दिखाया है। दोस्तों, ये मूवी काफ़ी ज़्यादा स्लो है, मूवी तीन घंटे लंबी है, तुमको इस मूवी को देखने के लिए थोड़ा पेशेंस रखना होगा। दोस्तों, मूवी की जो बेसिक स्टोरी है उसमें हमको अलग अलग टाइम में अलग अलग लोगों की लाइफ के बारे में दिखाते हैं, जो कि अपने जीवन में जो भी काम करते हैं उसका असर दुनिया पे कैसा पड़ता है, वही कॉन्सेप्ट इस मूवी की स्टोरी को फॉलो करता है। दोस्तों, मूवी तुमको काफी ज्यादा पसंद आएगी, इसमें तुमको एक्शन और ड्रामा भरपूर देखने को मिलेगा। इस मूवी को आईएमडीबी ने 7.4 की रेटिंग दी है। ये मूवी तुमको हिंदी में देखने को मिल जाएगी। नंबर एक पर आती है बारबरेला। मूवी को 1968 में रिलीज किया गया है। मूवी sci-fi एडवेंचर कॉमेडी पर बेस है। दोस्तों, इस मूवी में तुमको अडल्ट कंटेंट देखने को मिलेगा। मूवी की कहानी में हमको इकतालीसवीं शताब्दी की दुनिया को दिखाते हैं, जहां पर बारबरेला नाम की एक एस्ट्रोनॉट होती है। उसको एक दिन एक मिशन दिया जाता है जहां पर उसको एक साइंटिस्ट को रोकना होता है जो कि आकाश गंगा को तबाह कर देना चाहता है। अब उस साइंटिस्ट को रोकने के लिए बारबरेला एक एडवेंचर पर निकल पड़ती है। अब बारबरेला जिस भी प्लेनेट पर जाती है वो वहां पर अपना काम निकलवाने के लिए और उस साइंटिस्ट का पता लगाने के लिए या फिर किसी मुसीबत में फंस जाने के बाद वो वहां के सबसे ताकतवर आदमी के साथ संभोग करती है, चाहे वो एलियन हो, चाहे वो इंसान हो या फिर कोई हैवान हो, वो किसी को भी नहीं छोड़ती। उसे जहां भी मौका मिलता है वो वहां पर चौका लगा देती है। दोस्तों, मूवी की कहानी तुमको काफी ज्यादा पसंद आएगी। मूवी थोड़ी पुरानी है और इसमें जो तुमको विजुअल इफेक्ट देखने को मिलेंगे वो भी तुमको काफी ज्यादा ओल्ड और पुराने लगेंगे, मगर मूवी को देखने में तुमको काफी ज्यादा मजा आएगा। ये मूवी तुमको हिंदी में देखने को मिल जाएगी। इस मूवी को तुम अपनी फैमिली के साथ नहीं देख सकते। और दोस्तों, अगर आपको मूवी फाइंड करने में दिक्कत होती है तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर तुमको मूवी देखने और डाउनलोड करने को मिल जाएगी। इसी के साथ दोस्तों, वीडियो में इतना ही। अगर तुमको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस लिस्ट में तुम्हारी कौन सी फेवरेट मूवी है कमेंट करके जरूर बताना। तो मिलते हैं तुमसे अगली वीडियो में।